हाई गाईस ने वेलकम टू द अच्छा गडगोट फार्म जो खाना बनने के बाद पेज रहता है वो बकरी के बच्चों को नमक डालके पिलाने से इनका डाइजेशन सिस्टम बहुत अच्छा सुधरता है और कुछ बच्चों में जिनमें दूद की कमी है उनके मा में उनको दूद पिलाते हैं गाया भी हमारे पास उसका गाया का भी दूद को और इलों को पत्ती देके इनको चारा-चर्णा सीखाते हैं कि देखिए गाइस हमारे बक्री के बच्चे दीन प्रती दीन किते अच्छे से बढ़ते हैं कि एक एक पर नजर रखे रहते हैं ताकि किसी को कुछ प्राब्लम हो धूप में बाठ रहे ज्यादा तो देखते हैं उसको बुखार उखार थोड़ी है और एक दो बड़ी बक्री के बच्चों को छोण के रखते हैं ताकि वो डंगाल खाना इन से सीखे अब बच्चे खलका बुखार है तब इसको दवाई देंगे और दूद पिलाते समय हमेशा एक ध्यान रखे जिस बख्री के बच्चे को ज़्यादा दस्त हो रहा है इको लाई की समस्या तो उस निपल में उसको दूद नहीं पिलाना है उसके बाटल को चेंज करना है दूसरे बख्री के बच्चों को पिलाने से पहले देखें हमारा कित्ता अच्छा बड़ा बक्रा यह तोता पर ही बक्रेम करास हुए लेकिन इस बच्चे को हलका सा बुखार आ गये था ठीक ठैंक्स गाई प्लीज सब्सक्राइब माई चेनल